So very very good morning to all of you. Let us begin करूं या तो कल मैंने कुछ आपको होमवर्क में कंप्लीट करने के लिए दिया था। आई होप कि सभी लोगों ने उसे कंप्लीट कर लिया। सिर्फ दो ही ट्रांजैक्शन थे, एक तो था ये वाला ट्रांजैक्शन ड्राइंग्स वाला और दूसरा ये इंटरेस्ट ऑन लोन वाला, है ना। Homework cum class work as the case में भी, जैसा भी आप लोगों ने कंप्लीट किया, क्लास में किया, घर पे किया, जैसा भी किया, लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि सब लोगों ने इसे कंप्लीट कर लिया है, है ना। इसे जर्नल में भी, मतलब जहां पे भी रिस्पेक्टिव जर्नल या Subsidiary बुक जहां पर भी लिखना था वहां पे बराबर आप लोगों ने लिख लिया। And at the same time आप लोगों ने इसको लेजर में भी पोस्ट कर लिया, है ना। ये हो गया, एक बार चेक कर ले सब सही किया है कि नहीं, ठीक है। दो मैंने रहने के लिए, रहने देने के लिए कहा था, दो बोला था कि मत करना, ठीक है। ये एक तो, अ, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेब्ट्स वाला और एक क्लोजिंग स्टॉक वाला, ये दोनों को छोड़ के मैंने बाकी सब आपको कंप्लीट करने के लिए कहा था, राइट। चलो तो एक बार जल्दी से चेक कर लेते हैं हम लोग। आ, सबसे पहले ड्राइंग्स वाला जो है, गुड्स का जो विड्रॉल है, ये गुड्स के विड्रॉल को आप लोगों ने लिखा होगा जर्नल प्रॉपर में। जरा ध्यान से सब लोग देखिए एक बार, जर्नल प्रॉपर में आप लोगों ने इसका जर्नल एंट्री बराबर लिखा है क्या? जर्नल प्रॉपर में आपने यहां लिखा होगा drawings account debit to purchase account, सही है ये लिखा है सही बराबर, है ना। फिर आप लोगों ने इसको पोस्ट किया होगा ड्राइंग्स अकाउंट में, लेजर में आपने बनाया होगा ड्राइंग्स अकाउंट, एक नया नवेला अकाउंट, है ना। ड्राइंग्स अकाउंट के डेबिट साइड में आपने लिखा होगा टू परचेजेस टेन थाउजेंड रुपीज, बराबर। और इसी के साथ साथ आपने परचेज अकाउंट के क्रेडिट में भी लिखा होगा, तो आपने परचेज अकाउंट के क्रेडिट साइड में लिखा होगा, यहां पे आपको परचेज अकाउंट को ब्रॉट डाउन करना पड़ेगा बैलेंस को, ठीक है। ब्रॉट डाउन करके आपने यहां लिखा होगा ड्राइंग्स टेन थाउजेंड, बराबर, ऐसे लिखा सबने, ठीक है। ये होने के बाद नेक्स्ट ट्रांजैक्शन जो था वो था कैश विड्रॉल एंड बैंक से विड्रॉल, तो इसको आप लोगों ने कैश बुक में लिखा होगा, राइट। कैश बुक में आपने कैश का बैलेंस भी पहले तो ब्रॉट फॉरवर्ड किया, ठीक है, और उसके बाद आपने यहां पे ड्राइंग्स का एंट्री कर लिया तीस हजार कैश के कॉलम में और पंद्रह हजार गलत जगह आ गई, पंद्रह हजार बैंक के कॉलम में, बराबर, ऐसा किया सबने, बराबर। चलो ठीक है, तो जर्नल तो यहीं के यहीं हो गया। आपको लेजर में पोस्ट कहां करना था? ड्राइंग्स अकाउंट में, तो आप, आप लोगों ने ड्राइंग्स अकाउंट में ये भी पोस्ट किया होगा, ड्राइंग्स अकाउंट में टू कैश तीस हजार और टू बैंक पंद्रह हजार, करेक्ट, ऐसा कर लिया सबने, ठीक है।
ये था ड्राइंग्स वाला एंट्री। ड्राइंग्स वाले एंट्री के अलावा आपको मैंने इंटरेस्ट ऑन लोन का एंट्री करने के लिए कहा था, 40,500 का अमाउंट था, ये तो हम लोगों ने पहले ही कैलकुलेट कर लिया था, राइट। तो इसका आपको जर्नल प्रॉपर में जर्नल एंट्री पास करना है, राइट। तो जर्नल प्रॉपर में आप लोगों ने एंट्री पास किया होगा interest on loan account debit to interest payable account 40,500, बराबर है। नरेशन लिखा सबने सही सही, ठीक है। Interest on loan account debit to interest payable account, correct. फिर आपको इसको पोस्ट करना होगा, तो लेजर में दो नए नवेले अकाउंट बनेंगे। तो लेजर में ही आपने बनाया होगा पहले तो इंटरेस्ट ऑन लोन अकाउंट, ठीक है। इंटरेस्ट ऑन लोन अकाउंट में आपने डेबिट किया होगा टू इंटरेस्ट पेबल 40,500, ठीक है। और उसके बाद आपने बनाया होगा इंटरेस्ट पेबल अकाउंट, इसमें आपने क्रेडिट किया होगा इंटरेस्ट ऑन लोन 40,500, राइट। ये बराबर किया सबने। ये कंप्लीट होने के बाद मैंने कहा था कि एक बार Trial Balance बना के चेक कर लेना कि सब सही है कि नहीं, क्योंकि बीच में हम लोगों ने बहुत सारे एंट्रीज बनाए, अ, पास किए हैं, है ना, एडजस्टमेंट के एंट्रीज। तो ये सारे होने के बाद सब सही है कि नहीं, ये आपको चेक करने के लिए कहा था। सबने कर लिया? Trial Balance सबका टैली है, परफेक्ट, ओके। तो यहाँ तक हमारा ये जर्नी खत्म हुआ, लेकिन अब हम लोग नेक्स्ट जो जाने जा रहे हैं इसमें हमें दो और एडजस्टमेंट्स करने हैं। एक तो एडजस्टमेंट करना है क्लोजिंग स्टॉक का, और एक मुझे एडजस्ट करना है प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेब्ट्स का, ठीक है ना। All of you try to understand this. यहां से हमारा थोड़ा इंपॉर्टेंट एरिया शुरू हो रहा है, ठीक है। देखो क्लोजिंग स्टॉक एडजस्टमेंट मुझे एंड में ही पता चलेगा, ultimately it is closing stock ना, क्लोजिंग इन्वेंट्री, एंड में ही तो पता चलेगा ना कितना बचा हुआ है, ठीक है। और ये एडजस्ट किया जाता है to comply with matching concept. To comply with what? Matching concept, है ना। मैं अभी क्या करने वाला हूं, मैचिंग कॉन्सेप्ट कब लगाने वाला हूं, जब मैं बनाने वाला हूं ट्रेडिंग अकाउंट, ठीक है। तो क्लोजिंग स्टॉक बनने से पहले मैं बना रहा हूं ट्रेडिंग अकाउंट, और मैं मैचिंग को यहां पे कंप्लाई करूंगा। ये कैसे होगा, let us come to that. दूसरी बात, provision for doubtful debts also is basically prepared. दो चीजें हैं, एक तो कंप्लाई विद कंजर्वेटिज्म, प्रूडेंस, ठीक है, एंड दूसरा ये भी है टू कंप्लाई विद मैचिंग, ठीक है। मैचिंग क्यों? क्योंकि सर सेल इस साल का अगर पैसा डूबा तो इसी साल का लॉस होना चाहिए। अगर मैं इसे कैरी फॉरवर्ड करके अगले साल ले जाऊं और उस लॉस को अगले साल रिकॉग्नाइज करूं तो सर इनकम इधर रिकॉग्नाइज किया, उसका लॉस कहीं और रिकॉग्नाइज किया, गड़बड़ नहीं होगा। ये बात कुछ लोगों को समझा, कुछ लोगों को नहीं समझा, मैं 100% कह सकता हूं। मैं फिर से एक बार कह रहा हूं सर, मैंने सेल किया ईयर वन में, सेल किया ईयर वन में, उधार में, है ना। आप मान के चलो कि मैंने चुन्नू मुन्नू टुन्नू को ईयर वन में सेल किया, चुन्नू मुन्नू और टुन्नू को, ठीक है। अब मुझे बताना कि इनमें से टुन्नू ने मान के चलो पैसे डुबा दिए, ठीक है, लेकिन उसने पैसे पूरा ईयर वन लटका के रखा उसने, और डुबाया कब? ईयर टू में।
ठीक है, उसने पैसे कब डुबाए? ईयर टू में। ईयर वन में हम उसके पास गए, अरे कल देता हूँ ना यार, अरे कल देता हूँ ना यार। फिर कल जब गए तो बोले अरे यार मैंने बोला ना कल देता हूँ। फिर से कल गए तो बोला अरे यार तो बार बार तो बोल रहा हूँ कल दे रहा हूँ। बोला कितने कल? बोला हर रोज कल तो आता ही है, <laughs> है ना। तो वो बस पोस्टपोन किए जा रहा है, दे नहीं रहा पैसे, समझे बात को? तो ट्राई टू अंडरस्टैंड, ऐसे ही चले जा रहा है, चले जा रहा है, चले जा रहा है। फिर फाइनली जब अगले साल में गए तब वो लापता, ठीक है, लापता टुन्नू, ओके, गायब। अब ये गायब है, फिर हम लोगों ने रिकॉग्नाइज कर लिया इसे बैड डेट्स लॉस। अब जरा सोच के देखना, ये सेल ईयर वन में है, उसने पैसे डुबाए ईयर टू में, तो ऐसा चलेगा क्या सर? इनकम को दिखा दो ईयर वन में और लॉस को दिखा दो ईयर टू में। हलवा है के मैचिंग इसी के तो अगेंस्ट बोलता है। मैचिंग कहता है कि जिस साल का रेवेन्यू है उस रेवेन्यू से रिलेटेड खर्चे या उस रेवेन्यू से रिलेटेड लॉस उसी साल में रिकॉग्नाइज करो, ठीक है। जिस साल में मैंने रेवेन्यू रिकॉग्नाइज किया उसी साल में उस रेवेन्यू को अर्न करने या उससे रिलेटेड सारे खर्चे या लॉसेस उसी साल में रिकॉग्नाइज करो, ठीक है। या अगर मैंने किसी एक्सपेंस को इस साल रिकॉग्नाइज किया तो इस एक्सपेंस से जनरेट हुआ हुआ इनकम भी मुझे उसी साल में रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा। This is what is matching, correct. अब अगर हम ध्यान से देखें तो सर जी यही तो वायलेट हो रहा है अगर हम लोगों ने लॉस को किसी और ईयर में रिकॉग्नाइज किया। That is the reason we are creating a provision for doubtful debts here, ठीक है। तो ये दोनों के दोनों एकदम से हम लोग एंट्री पास नहीं कर सकते। हम लोग पहले ट्रेडिंग पीएनएल के स्टेज में स्टेज में आएँगे, उसके बाद ही उसका एंट्री पास करेंगे, ठीक है। So that is the reason मैंने ये दोनों को रोक के रखा हुआ था और आपको कहा था कि पहले सब कंप्लीट कर लो फिर हम लोग आएँगे इसमें, ठीक है। तो अब हम लोग शुरू करने जा रहे हैं क्लोजिंग सेरेमनी, ठीक है। क्लोजिंग सेरेमनी का मतलब क्या हुआ सर? हर ऑर्गेनाइजेशन में, every organisation, last date of the year is a very very important date. Accounting के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ज्यादा जरूरी होता है, क्योंकि क्या होता है लास्ट डेट में हम करते हैं क्लोजिंग, ठीक है। लास्ट डेट में क्या हो रहा है? क्लोजिंग। और यही क्लोजिंग की एंट्रीज क्या होती है, पोस्टिंग कैसी होती है, this is what we are learning now, ठीक है। और यहीं से हमारा Final Accounts भी बनता है। तो ये कैसे होगा, लेट्स अंडरस्टैंड दिस, ठीक है। सो दोस्तों ये मैंने एक बार आपको पहले भी बताया हुआ है, if you remember rectification of errors में एक छोटा सा नन्ना मुन्ना सा एक एग्जांपल आया था, वहाँ पे मैंने आपको ये बात एक्सप्लेन किया हुआ है। अब इसको प्रैक्टिकली करके देखेंगे हम लोग, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, मैं कॉन्ट्रा Accounts को क्लोज करूँगा। मैंने क्या कहा, मैं कॉन्ट्रा Accounts को क्लोज करूँगा। सर मतलब आप कैश बुक के कॉन्ट्रा एंट्रीज की बात कर रहे हो? नहीं, मैंने कॉन्ट्रा एंट्री नहीं कहा, मैंने कहा कॉन्ट्रा Accounts, है ना। हम लोग शुरुआत से देखते हुए आ रहे हैं कि हम लोग इस तरह के कॉन्ट्रा Accounts बनाते हैं। लाइक से फॉर एग्जांपल परचेस का कॉन्ट्रा इज, बताओ परचेज रिटर्न, कुछ याद आ रहा है? सेल्स का contra is sales return, capital का कॉन्ट्रा इज ड्रॉइंग्स। कुछ समझे? तो ये कॉन्ट्रा Accounts को मैं पहले क्लोज करूँगा। सर ये कैसे क्लोज करेंगे सर? माइनर अकाउंट को ट्रांसफर कर दूँगा मेजर अकाउंट में। इसी को हम कहते हैं सेट ऑफ करना, इसी को कहा जाता है सेट ऑफ करना, ठीक है। अपन कहते हैं ना कि भाई तुझे 500 रुपए देने हैं लेकिन तुझसे 200 रुपए लेने भी है, तो अल्टीमेटली तेरे को सिर्फ 300 रुपए ही देने हैं, सेट ऑफ। तो ऐसा ही कुछ यहाँ पे होगा। सर परचेस का अकाउंट एक अलग बना के रखा हुआ है, परचेस रिटर्न का अकाउंट एक अलग बना के रखा हुआ है, तो हम इन दोनों को सेट ऑफ करेंगे। सेल्स का अकाउंट अलग बना के रखा है, सेल्स रिटर्न का अकाउंट अलग बना के रखा है, इन दोनों को सेट ऑफ करेंगे। कैपिटल भी ओनर का ही अकाउंट है, ड्राइंग्स भी ओनर का ही अकाउंट है, इन दोनों को भी सेट ऑफ करेंगे। That is what will do now, ठीक है। Let's go for it. So ledger में सब लोग जरा आ जाओ परचेज रिटर्न अकाउंट में, आ जाओ परचेज रिटर्न अकाउंट में। ये आले का परचेज रिटर्न, ठीक है। सर इस अकाउंट को भी मैंने क्लोज कर दिया था, कोई बात नहीं, ब्रॉट फॉरवर्ड कर लो, ब्रिंग इट डाउन हियर। लिखो यहाँ पे बैलेंस ब्रॉट डाउन 47,000, लिखो बैलेंस ब्रॉट डाउन 47,000, ठीक है, ठीक है। अब मुझे इसे क्लोज करना है सर, क्लोज करना है तो यहाँ पे क्रेडिट पड़ा हुआ है, करेक्ट। अगर क्लोज करना है तो इसे डेबिट करूँगा, तो अगर यहाँ डेबिट करूँगा कहाँ क्रेडिट करूँगा? इसके मेजर अकाउंट में। इसका मेजर कौन सा है? परचेज अकाउंट। तो मैं इसे क्लोज करूँगा और ट्रांसफर करूँगा परचेज अकाउंट में। कोई बता सकता है जर्नल एंट्री क्या होना चाहिए फिर? अगर मुझे परचेज रिटर्न को ट्रांसफर करना है परचेज अकाउंट में, what should be the journal entry? देख के बताओ, परचेज रिटर्न अकाउंट में क्रेडिट पड़ा हुआ है, क्या होना चाहिए? परचेज रिटर्न अकाउंट डेबिट, तभी तो क्लोज होगा। और कहाँ जाना चाहिए? परचेज अकाउंट में, राइट। चलो तो ये लिखना पड़ेगा कहाँ, एकदम से लेजर में नहीं लिखना, पहले जर्नल फिर लेजर, ठीक है। तो आ जाओ जर्नल में। सर कौन से जर्नल में? Subsidiary बुक में नहीं, जर्नल प्रॉपर में। आ जाओ जर्नल प्रॉपर में, ठीक है। यहाँ पे लिखो अभी purchase return account debit, purchase return account debit 47,000 to purchase account 47,000, ठीक है।
Being purchase return transfer to purchase account. हमने क्या किया, परचेज रिटर्न अकाउंट को ट्रांसफर कर दिया परचेज अकाउंट में। ठीक है, अब इसको पोस्ट करेंगे। चलो पोस्ट करते हैं। तो आ जाओ सर लेजर में। लेजर में सबसे पहले purchase return account, purchase return account के डेबिट में पोस्ट करोगे टू परचेज अकाउंट 47,000। अब ये करने से ध्यान से देखना, आपका परचेज रिटर्न अकाउंट क्लोज हो गया, खत्म, इट इज क्लोज नाउ। इसलिए उसके नीचे वो टोटल लिख के उसको टैली कर लो, ऐसा। ये क्लोज हो गया, ये खत्म हो गया, ठीक है। अब ये डेबिट किया यहां पे, तो क्रेडिट कहां होगा सर? क्रेडिट होगा परचेज अकाउंट में। तो आ जाओ परचेज अकाउंट में। परचेज अकाउंट के क्रेडिट साइड में लिख देंगे बाय परचेज रिटर्न 47,000, ठीक है। देखो परचेज अकाउंट अभी तक क्लोज नहीं हुआ, यहां पे सिर्फ एक पोस्टिंग हुई है, लेकिन अभी तक ये क्लोज नहीं हुआ, ठीक है। क्लोज करेंगे बाद में, ठीक है। यहां तक हो गया सबका। चलो अब इसी तरह से अगला सेल्स एंड सेल्स रिटर्न। तो चलो देखो अभी सेल्स रिटर्न में भी बैलेंस ब्रॉट फॉरवर्ड कर लो पहले। यहां पे ऐसा लिख लो बैलेंस ब्रॉट डाउन 47,000, ठीक है। अब मुझे इसे ट्रांसफर करना है कहां पे, सेल्स अकाउंट में। कोई बता सकता है जर्नल एंट्री क्या होगा फिर? Sales account debit to sales return. Sir sales return में डेबिट पड़ा, इसे क्लोज करना है तो यहां पे क्रेडिट करेंगे और सेल्स अकाउंट में डेबिट करेंगे। तो ये भी लिखेंगे पहले कहां, जर्नल प्रॉपर में। आ जाओ अभी जर्नल प्रॉपर में। जर्नल प्रॉपर में लिखो sales account debit to sales return account 47,000, ठीक है। Being sales return transfer to sales account.
डन। अब इसे पोस्ट कर देंगे। चलो आ जाओ फिर पोस्टिंग के लिए सेल्स अकाउंट में, सेल्स अकाउंट डेबिट, करेक्ट। तो सेल्स अकाउंट का भी पहले तो बैलेंस यहां पे ब्रॉट डाउन कर लो आप, बस bring it down here, balance brought down 22 lakhs. आप देख रहे हो आपने इस टोटल को यहां पे लिखा था बैलेंस कैरिड डाउन, यहां पे आपने उसको ब्रॉट डाउन कर लिया, ठीक है। अब यहां पे डेबिट कर देंगे सेल्स रिटर्न 47,000। क्या मेरा सेल्स अकाउंट क्लोज हो गया इसको पोस्ट करने से? हम्म, खत्म हो गया क्या? सेल्स अकाउंट क्लोज हो गया? नहीं सर, ये क्लोज होना बाकी है। देखो वहां पे अभी भी बैलेंस है, है ना, तो ये क्लोज नहीं हुआ, अभी बाकी है, इसमें आएंगे इसको भी, ठीक है। लेकिन किंतु परंतु इमीडिएटली हम सेल्स रिटर्न अकाउंट में भी पोस्ट करेंगे। तो सेल्स रिटर्न अकाउंट में भी पहले तो ब्रॉट डाउन कर लिया बैलेंस अपन ने, अब यहां पे लिख दो बाय सेल्स 47,000, ठीक है। Now again if you observe this carefully, then जैसे ही आपने ये पोस्टिंग किया आपका सेल्स रिटर्न अकाउंट भी क्लोज हो गया, खत्म, है ना। इसलिए उसका टोटल लेके वहां पे टैली कर लो उसे 47,000। अब ऐसे ही एक और, ऐसे ही एक और, कौन सा? कैपिटल एंड ड्रॉइंग्स। अब बिना मेरे कुछ कहे बढ़ो आगे, देखते हैं कौन कौन कर पाता है इसे। कैपिटल एंड ड्रॉइंग्स अकाउंट को देखो, जर्नल एंट्री पास करो, फिर लेजर में पोस्ट करो, ठीक है। I am giving you 2 minutes, 2 minute के अंदर हो जाना चाहिए। Go for it.
डन। चलो, क्या एंट्री पास किया सबने? सब लोग बोलो। ड्राइंग्स में डेबिट पड़ा हुआ है तो ड्राइंग्स को मुझे क्लोज करना है, तो मैं ड्राइंग्स को करूँगा यस, और कैपिटल अकाउंट कहां लिखा है इसको?
जर्नल प्रॉपर में, राइट? तो आपके जर्नल प्रॉपर में एंट्री लिखा अपन ने capital account debit to drawings 55,000, narration being drawings account balance transfer to capital account, लिखा बराबर सबने, ठीक है। फिर इसे पोस्ट किया जाएगा लेजर में। सबसे पहले तो मैं आ जाता हूं कैपिटल अकाउंट में। कैपिटल अकाउंट में भी इस बैलेंस को मैंने यहां पे ब्रॉट डाउन कर लिया 10 लाख, बैलेंस को मैंने यहां पे ब्रॉट डाउन कर लिया 10 लाख, ठीक है। और फिर मैंने ये पोस्ट कर दिया 55,000 डेबिट में, करेक्ट। क्या मेरा कैपिटल अकाउंट क्लोज हो गया? जरा देखना ध्यान से, क्या मेरा कैपिटल अकाउंट खत्म हो चुका है? कैसे समझूंगा खत्म हो गया? सर जब डेबिट क्रेडिट दोनों मैच हो गए तो खत्म हो गया। हो रहा है क्या डेबिट क्रेडिट दोनों मैच? नहीं ना, यानी अभी तक कैपिटल अकाउंट क्लोज नहीं हुआ सर, है ना, इसमें अभी भी कुछ बैलेंस है, करेक्ट। देखो क्लोजिंग और बैलेंसिंग में यही फर्क होता है, ये बात को ध्यान से देखना। जब डेबिट क्रेडिट दोनों मैच हो गए क्लोज हो गया। अभी भी मेरे कैपिटल में डेबिट क्रेडिट मैच नहीं हो रहा, यानी कैपिटल अकाउंट में there is still some balance, ठीक है, ओके। अब इसी तरह से नेक्स्ट मुझे ड्राइंग्स अकाउंट में जाना होगा सर। ड्राइंग्स अकाउंट के क्रेडिट में मैं लिख दूंगा बाय कैपिटल अकाउंट 55,000, ठीक है। जरा ध्यान से देख के मुझे बताइए क्या मेरा ड्राइंग्स अकाउंट क्लोज हो गया? हो गया? देखो डेबिट क्रेडिट मैच हो रहा है कि नहीं हो रहा है ना? सो मेरा ड्राइंग्स अकाउंट बिल्कुल क्लोज हो गया, ठीक है। इसको मैं, आप लोग ऐसा, ऐसा प्रैक्टिकली नहीं किया जाता, लेकिन जस्ट अपने लिए याद रखने के लिए, क्योंकि बहुत सारे पेजेस में बहुत कुछ लिख के रखा है ना, बाद में कोई कंफ्यूजन ना हो, इसलिए मैं ऐसा क्रॉस करके रख रहा हूं कि ये तीन तो क्लोज हो गए भाई, ठीक है। उसका टोटल लेके उसको टैली कर लेना, ठीक है। देखो यही चीज एग्जामिनेशन में क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं? सोच के देखो आप, एग्जामिनेशन में क्या मैं कैपिटल अकाउंट, ड्राइंग्स अकाउंट, एक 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 एंट्री, एक एक पोस्टिंग, फिर क्लोजिंग एंट्री, ये सब करता बैठूंगा? अगर इतना सब करता बैठा ना तो मुझे Final Accounts के क्वेश्चन के ही 3 घंटे लग जाएंगे सर, है ना। तो इसीलिए एग्जामिनेशन में हम लोग इसे कैसे प्रेजेंट करते हैं, हम लोग कैपिटल को लिखते हैं इनर कॉलम में और ड्राइंग्स को वहां से माइनस करके दिखाते हैं। Basically what is that effect? That capital में से ड्राइंग्स माइनस हो गया, इससे ड्राइंग्स क्लोज हो गया, लेकिन कैपिटल रिड्यूस हुआ। This is the effect that we show there, ठीक है। अब वो प्लस माइनस लैंग्वेज में ये विजन नहीं आता हमें, हम लोग समझ नहीं पाते कि यार इससे ड्राइंग्स क्लोज हुआ, कैपिटल माइनस हुआ, ये विजन नहीं आता। वहां पे सिर्फ हम लोग प्लस माइनस करके छोड़ देते हैं, ठीक है। तो यहां पर सीए करते वक्त it is very important that आपका ये विजन डेवलप हो, इसलिए ये अकाउंट बनवा के मैं आप लोगों को ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं। I hope कि सब लोग इसे समझ पा रहे हो अभी।
अच्छे से जा रहा है दिमाग में? Final Accounts दिमाग में बैठ जाना चाहिए अभी, ठीक है? जैसे नॉर्मली स्पीकिंग एडजस्टमेंट्स हमारे खून में आ जाता है, ठीक है ना? ये दिखा कि इधर प्लस, इधर माइनस, इधर ये, उधर वो, वैसे ही मैं चाहता हूं कि ये Format नहीं सर, इसका कॉन्सेप्ट भी दिमाग में अच्छी तरह से बैठ जाए। ओके, चलो ये हुआ। अब ड्राइंग्स तीनों कॉन्ट्रा Accounts हमारे क्लोज हो गए सर। तो अब व्हाट, अब what next? Next में मैं फोकस करूंगा सबसे पहले नॉमिनल Accounts में, ठीक है? नॉमिनल Accounts को मैं क्लोज करूंगा by transferring them to either trading account और पीएनएल अकाउंट, ठीक है? पर्सनल और रियल Accounts को मैं क्लोज नहीं करूंगा, पर्सनल और रियल Accounts को मैं कैरी फॉरवर्ड करूंगा, लेकिन नॉमिनल Accounts को मैं क्लोज करूंगा। क्यों सर? क्योंकि नॉमिनल अकाउंट इस साल के खर्चे इनकम है, राइट? तो इस साल के खर्चे एंड इनकम के अकाउंट मैंने बनाया ही क्यों है? To calculate the profit, right? तो यही चीज मेरा भी एम होगा। तो अपन एक काम करते हैं, सब लोग ना मुझे थोड़ा हेल्प करो अभी, ठीक है? चलो हम लोग यहां पे आ जाते हैं हमारे, अ, लेजर में, एक एक करके सारे लेजर को देखते हैं, ठीक है? All of you understand, inventory अगर एंडिंग है तो it is real account. क्या कहा मैंने? अगर एंडिंग क्लोजिंग स्टॉक अगर है तो it is a real account, लेकिन वही जब अगले साल ओपनिंग स्टॉक बन जाता है तो वो नॉमिनल अकाउंट का रोल प्ले करता है। तो opening inventory is nominal account, closing inventory is real account, ठीक है? आपको मुझे सिर्फ एक ही चीज बताना है कि इनमें से कौन से कौन से नॉमिनल अकाउंट है और इनमें से कौन से कौन से ट्रेडिंग में जाएंगे और कौन से कौन से पीएनएल में जाएंगे। तो हम लोग क्या करेंगे, अगर पर्सनल है पी लिख देंगे, अगर रियल है आर लिख देंगे, और अगर नॉमिनल है एन लिखेंगे। लेकिन जैसे मैंने एन लिखा तो उसके बाजू में मैं लिखूंगा टी या पी, टी यानी ट्रेडिंग, पी यानी पीएनएल, ठीक है? चलो शुरू करते हैं। ओपनिंग इन्वेंट्री, ओपनिंग है तो इसे मैं मानूंगा नॉमिनल, राइट? नॉमिनल है और ये कहां जाएगा? टी, ट्रेडिंग में, ठीक है? इसी तरह से accounts receivable, sir this is personal, right? Receivable personal, है ना? अगला पीपीएनई रियल, है ना? Property plant and equipment real, account payable personal liability, ठीक है? अगला कैपिटल पर्सनल, अगला लोन ऑल्सो पर्सनल लायबिलिटी, ठीक है? अगला परचेज नॉमिनल, है ना? और ये जाएगा ट्रेडिंग अकाउंट में। सर ट्रेडिंग में कौन सा, पीएनएल में कौन सा, Format देख के बताऊंगा सर मैं। हम्म, नहीं, ट्रेडिंग में कौन सा जाएंगे? Every expense that becomes part of the historical cost of goods, correct? And my main source of revenue will also go to my trading account, right? तो ये गुड्स का खर्चा है इसलिए ट्रेडिंग में जाएगा। अगला sales, main source of revenue है sir, so nominal account trading, correct? अगला परचेस रिटर्न क्लोज हो गया सर, खत्म। सेल्स रिटर्न क्लोज हो गया सर, खत्म। आगे कैरेज इनवर्ड नॉमिनल अकाउंट कहां जाएगा?
ट्रेडिंग। क्यों? क्योंकि it is inward, it is part of historical cost of goods. अगला कैरेज आउटवर्ड, ले जाने के लिए। क्या ये हिस्टोरिकल कॉस्ट का हिस्सा है गुड्स खरीदने का? नहीं सर, ये ले जाने का है। तो ये भी नॉमिनल अकाउंट है, लेकिन ये कहां जाएगा? ये जाएगा पीएनएल में, नॉट इन ट्रेडिंग, आउटवर्ड है, है ना। अगला रेंट, ऑफिस का खर्चा है सर, सो नॉमिनल अकाउंट लेकिन पीएनएल। अगला electricity expense, nominal account, PNL. अगला एडवर्टाइजिंग एक्सपेंस, सेलिंग सेल्स से रिलेटेड है, तो नॉमिनल अकाउंट, पीएनएल। अगला बैड डेट्स, लॉस है sir, nominal account, PNL. Okay, अगला discount allowed, nominal account, PNL. अगला discount received, nominal account, PNL. अगला prepaid rent, nominal, prepaid rent nominal. अभी तक मैं बताया जा रहा हूं, सब बोले जा रहे हैं, सब बिंदास लिखे जा रहे हैं, अभी पूछ भी लेता हूं थोड़ा सा। यस, कोई नहीं? अच्छा, तो प्रीपेड रेंट, uh, नॉमिनल नहीं है, it is not nominal. Okay, very good, it is not nominal. ठीक है, prepaid rent is your asset, so this is real. ठीक है, या आप इसे एक तरह से पर्सनल भी कह सकते हो, क्योंकि ये लैंडलॉर्ड को जो एडवांस दिया है वो है, तो आप इसे रियल भी कह सकते हो, पर्सनल भी कह सकते हो, दोनों कह सकते हो, दोनों चलेंगे। ठीक है, आगे इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस पेबल नॉमिनल। अरे कोई नहीं, नोबडी, पूरे क्लास में एक भी नहीं। हे भगवान, इलेक्ट्रिसिटी पे एक्सपेंस पेबल को नॉमिनल नहीं कह रहे हो आप लोग, मतलब पूरी क्लास सही है। <clears throat> ठीक है, वेरी गुड, पूरी क्लास सही है एकदम, एब्सोल्युटली राइट। पेबल यानी दिस इज पर्सनल। ठीक है, चलो वेरी गुड। आगे bank charges nominal account PNL. ठीक है, डेप्रिसिएशन नॉमिनल अकाउंट पीएनएल। अगला ड्राइंग्स हो गया sir, closed. Interest on loan अभी अभी बनाया था अपन ने, नॉमिनल अकाउंट है ये, इंटरेस्ट का अकाउंट है, लोन नहीं, तो this will also go to my PNL. Interest payable, sir ये पेबल है सर, पर्सनल अकाउंट। ठीक है, मेरे ख्याल से इतने ही अकाउंट बनाए हम लोगों ने अभी तक। एक और अकाउंट आने वाला है, लेकिन अभी बनाएंगे इसको, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेब्ट्स, इसको बनाएंगे अभी थोड़ी देर में। ठीक है, चलो सर इतने ही बन, बन गए अभी हमारे। अब इन सारे नॉमिनल अकाउंट्स को मुझे क्लोज करना है वन बाय वन। तो पहले मैं गुड्स वाले नॉमिनल अकाउंट्स को क्लोज करूंगा। क्या कहा मैंने? पहले मैं गुड्स वाले नॉमिनल अकाउंट्स को क्लोज करूंगा, है ना। तो आप लोग मुझे एक एक करके अभी बताना, मैं आपको क्या देखना है मैं आपको बता देता हूं।
एंट्री पास करने में आप लोग मेरी मदद करोगे, ठीक है। देखिए सर, गुड्स के खर्चों में कौन सा कौन सा आ रहा है, मैं फिर से लेजर में वापस आ गया हूं। कहना से ओपनिंग इन्वेंट्री गुड्स का ही कॉस्ट था, है ना, ध्यान से देखना। इसमें मैंने पहले बैलेंस को ब्रॉट डाउन कर लिया, आप लोग भी कर लो, बैलेंस ब्रॉट डाउन 44,000, ठीक है, यस। अब मुझे इसे क्लोज करना है सर, आप लोग रूल समझ रहे हो क्या हो रहा है? देखो यहाँ पे डेबिट पड़ा हुआ है, मुझे डेबिट को खत्म करना है, क्लोज करना है, तो मैं क्या करूंगा, क्रेडिट करूंगा। और इसे कहां ट्रांसफर करना है, ट्रेडिंग में। तो जर्नल एंट्री क्या होना चाहिए, trading account debit to opening inventory, समझे? लेकिन अपन क्या करेंगे, अपन कंबाइंड एंट्री पास करेंगे। तो ऐसे और कौन सा कौन सा है वो भी देख लेते हैं। ओपनिंग इन्वेंट्री के अलावा कहना ऐसे कि एक और है सर परचेज, ये भी ट्रेडिंग में जाएगा, है ना। तो ट्रेडिंग डेबिट परचेज क्रेडिट, बरोबर, इसका जो बैलेंस आ रहा है ये जाएगा वहां पे, करेक्ट। इसी तरह से can I also say sales तो क्रेडिट होगा सर, ये बात की बात है, लेकिन can I also say that I also have this carriage inward account, इसका भी बैलेंस ब्रॉट फॉरवर्ड कर लो आप लोग यहाँ पे, ब्रॉट डाउन कर लो यहाँ पे बैलेंस को, ठीक है। तो कहना है कि ये तीन sir historical cost of goods से रिलेटेड है, इसलिए ये तीनों के तीनों ट्रांसफर हो जाएंगे ट्रेडिंग अकाउंट में। बाकी जो खर्चे थे वो पीएनएल वाले थे या इनकम था, है ना। तो सर इसका मैं जर्नल एंट्री पास करने जा रहा हूं, आप सब लोग मुझे जर्नल एंट्री के अमाउंट बता देना, ठीक है। चलो सर, तो मैं यहां पे आ रहा हूं, जर्नल फोलियो के अगले पेज में आ गया हूं मैं अभी, ठीक है। मैं ट्रेडिंग अकाउंट को कर दूंगा डेबिट, ट्रेडिंग अकाउंट को कर दूंगा debit to one by one. पहले तो ओपनिंग इन्वेंट्री अकाउंट, दूसरा टू परचेज अकाउंट, तीसरा टू कैरेज इनवर्ड अकाउंट, ठीक है। नरेशन में लिखूंगा being cost of goods transferred to trading account, ठीक है। Trading account debit, opening inventory debit, sorry to opening inventory, to purchase, to carriage inward, ठीक है। Now I want all of you to calculate the amount and write it down there. Amount calculate करो और लिखो वहां पे।
हो गया सबका? डन। चलो देखो सब लोग यही किया सबने। ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट 11,97,000, ठीक है। यहाँ पे बहुत जम के बारिश शुरू हो गई है, आई होप कि लाइट ना जाए अभी, ठीक है। जल्दी से देखते हैं। तो ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट 11,97,000, to opening inventory 44,000, to purchases 11,43,000 and to carriage inward 10,000। किया बराबर? इन सबको पोस्ट भी करना पड़ेगा अपने को, है ना। तो जब पोस्ट करोगे ये ऑब्जर्व करो कि एक एक करके ये सारे अकाउंट क्लोज हो जाएंगे। जैसे यहां पे आप ये यहां पे पोस्ट कर दोगे 44,000, ठीक है, ये 44,000 यहां पे पोस्ट कर दिया। जैसे ये पोस्ट करोगे आपका ओपनिंग इन्वेंट्री अकाउंट क्लोज हो जाएगा। ये क्लोज हो गया, देखो ये खत्म, ठीक है। इसी तरह से जब आपने परचेज अकाउंट में पोस्ट किया, आपने परचेज अकाउंट में पोस्ट कर दिया होगा, ये भी कहा था करने के लिए, किया कि नहीं? ट्रेडिंग अकाउंट 11,43,000, ये करने से अब आपका परचेज अकाउंट भी क्लोज हो गया, ठीक है। इसी तरह से कैरेज इनवर्ड अकाउंट, इसे भी आप ट्रांसफर करोगे ट्रेडिंग अकाउंट में, ठीक है। तो यहां पे क्रेडिट में पोस्ट कर दिया अपन ने। जैसे ये पोस्ट कर दिया आपका कैरेज इनवर्ड अकाउंट भी क्लोज हो गया, ठीक है। लेकिन ये सब डेबिट कहां हुए? ये सब डेबिट हुए ट्रेडिंग अकाउंट में, करेक्ट। तो मुझे लेजर में ही अब एक और नया अकाउंट बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो आ जाओ अभी लेजर में। एक तो ये प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेब्ट्स अभी तक हम लोगों ने पोस्ट नहीं किया, करेंगे इसको अपन, लिखेंगे इसको, और उसके बाद बना लेते हैं ट्रेडिंग अकाउंट फोलियो नंबर 27, ठीक है। देखो यहां पे एक एक करके, ओपनिंग इन्वेंटोरी, ठीक है, और क्या था, परचेजेस, है ना। और क्या था? कैरेज इनवर्ड, ठीक है। इन सबके अमाउंट लिखो आप यहाँ पे, लिख लिया सबने ट्रेडिंग के डेबिट में। देखो बेटा, आज तक हम लोग ट्रेडिंग अकाउंट को सिर्फ एक Format की तरह याद करके आते थे, है ना। ट्रेडिंग अकाउंट ऐसा होता है, यहाँ पे पहले ओपनिंग स्टॉक लिखा जाता है, फिर परचेज लिखा जाता है, परचेज में से परचेज रिटर्न माइनस किया जाता है, फिर कैरेज इनवर्ड लिखा जाता है, वेजेस लिखा जाता है, फ्रेट इनवर्ड लिखा जाता है। मस्त अब अपन रट्टा मार लेते हैं उसको, है ना। अब रट्टा मारना आम लोगों के लिए ठीक है, लेकिन हम आम लोगों में नहीं आते हैं ना, तो हम लोग थोड़े अलग है, तो हम जानते हैं कि ये इस तरह से क्यों आ रहा है। This is basically posting of a journal entry, ठीक है। चलो ये हुआ। अब इसी तरह से मैं कुछ और जर्नल बता रहा हूं। मैं चाहता हूं कि सब लोग अब इस ट्रांसफर एंट्री को खुद अपने दम पे कंप्लीट करो। मैं पहले बता रहा हूं आपको, लेकिन उसको देखते हुए ध्यान से सब लोग अमाउंट्स को देखोगे और अमाउंट को देखते हुए आप लोगों को इसकी पोस्टिंग करनी है, ठीक है। चलो अब मैं ट्रेडिंग के क्रेडिट साइड में आ रहा हूं। तो ट्रेडिंग के क्रेडिट साइड के लिए मेरे पास एक ही अकाउंट है सर, सेल्स, है ना। अगर मैं लेजर में ध्यान से देखूं तो लेजर में सेल्स अकाउंट मेरे पास रखा हुआ है कैरिंग अ क्रेडिट बैलेंस, है ना, कैरिंग अ क्रेडिट बैलेंस। अगर आप ध्यान से देख रहे हो बाईस लाख माइनस फोर्टी सेवन थाउजेंड इतने रुपए का सेल्स अकाउंट में क्रेडिट बैलेंस पड़ा हुआ है। तो मुझे इसे ट्रांसफर करना है टू ट्रेडिंग अकाउंट। तो मैं क्या करूंगा, सेल्स अकाउंट को करूंगा डेबिट और ट्रेडिंग अकाउंट को करूंगा क्रेडिट, ठीक है। लेकिन साथ ही साथ एक और चीज है जिसको अभी तक हम लोगों ने एडजस्ट नहीं किया, and what is that, closing stock. हम लोगों ने इसे स्किप किया हुआ था, राइट। आ जाते हैं अभी इसमें क्लोजिंग स्टॉक 48,000, इसका जर्नल एंट्री पे बताया हुआ है मैंने, क्या होगा journal entry, closing stock account debit to trading account, correct. तो ये भी मुझे लिखना पड़ेगा, तो मैं इसका जर्नल एंट्री लिखूंगा। जर्नल एंट्री कैसे लिखूंगा, फिर से जर्नल प्रॉपर में, ठीक है। अब समझ में आ रहा है जर्नल प्रॉपर में इतने पेजेस क्यों छोड़े थे, ठीक है। तो आ जाओ जर्नल प्रॉपर में आ जाओ, यहां लिखोगे सेल्स अकाउंट डेबिट, अमाउंट आपको फिलअप करना है, सेल्स अकाउंट का बैलेंस कैलकुलेट करना है आपको, ठीक है। दूसरा closing inventory account debit, amount adjustment पे दिया हुआ है, एज it is उसे लेना है आपको, और ट्रेडिंग अकाउंट क्रेडिट, ठीक है।
Narration being sales transfer to trading account and closing inventory recognized. Please note कि मैंने क्लोजिंग इन्वेंट्री ट्रांसफर नहीं किया, मेरे पास ऑलरेडी था नहीं, मैंने क्रिएट किया, रिकॉग्नाइज किया क्लोजिंग इन्वेंट्री को, ठीक है। अब इनका amount is fill in the blanks for you. आपको खुद को एक बार सोचना है और वो अमाउंट को वहां पे फिलअप करना है और इसको लेजर में प्रॉपरली पोस्ट करना है, ट्रेडिंग के क्रेडिट में, सेल्स के डेबिट में, और जब सेल्स के डेबिट पे लिखोगे ध्यान से लिखना, आपका सेल्स अकाउंट क्लोज हो जाएगा, ठीक है। और उसके अलावा आपको क्लोजिंग इन्वेंट्री नाम का नया नवेला अकाउंट बनाना होगा, वहां पे आपको डेबिट करना होगा। कर पाओगे ये सब लोग? ठीक है दोस्तों, मैं पहले आपको सारे जर्नल एंट्रीज एक बार बता दे रहा हूं, इसको आप लोग अभी कंप्लीट करो क्योंकि मुझे बहुत हाई चांसेस लग रहे हैं अभी कि कभी भी लाइट जा सकता है यहाँ पे, ठीक है। तो मैं जल्दी से आपको बाकी के जर्नल एंट्रीज एक बार बता रहा हूं। ये हो गया। इसके बाद मुझे बचे कुछ जो नॉमिनल अकाउंट्स है उनको क्लोज करना है by transferring them to PNL account. तो बचे कुछ नॉमिनल अकाउंट्स के लिए एक एक करके मैं लिखूंगा profit and loss account debit, ठीक है, और एक एक करके जो भी नॉमिनल अकाउंट्स है इनको, इनको अपने को ट्रांसफर करने का है। तो सब लोग अभी कॉपी मत करो, अभी सब लोग सिर्फ ध्यान से सुन लो। जैसे फॉर एग्जांपल कैरेज आउटवर्ड था, इसे पीएनएल में ट्रांसफर करेंगे, तो कैरेज आउटवर्ड में डेबिट बैलेंस था, मैं करूंगा क्रेडिट और पीएनएल को करूंगा डेबिट। इसी तरह से रेंट, रेंट में भी डेबिट बैलेंस था तो रेंट को करूंगा क्रेडिट, पीएनएल को डेबिट। इसी तरह से इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस, इसी तरह से एडवर्टाइजिंग एक्सपेंसेस, इसी तरह से डिस्काउंट अलाउड, इसी तरह से बैंक चार्जेस, इसी तरह से डेप्रीसिएशन, इसी तरह से इंटरेस्ट ऑन लोन, और उसके अलावा एक और जो अभी हमें क्रिएट करना है and that is provision for doubtful debts, ठीक है। तो ये सारे के सारे अकाउंट्स को मुझे क्लोज करना है by transferring them to PNL account with the narration, ठीक है, being other nominal accounts transfer to PNL account. ये एंट्री आपको किस तरह से पास करना है, ऐसे नहीं पास करना है, देख देख के नहीं पास करना है। Try to follow the process. आप लेजर में जाओगे, लेजर में एक एक अकाउंट ढूंढोगे कि कौन से कौन से नॉमिनल अकाउंट बचे कुछ है, ठीक है, कौन से कौन से खर्चे या लॉस है, उन सबको आप क्रेडिट करोगे, पीएनएल में ट्रांसफर करोगे। तो मैं चाहता हूं कि इसे आप देख देख के करो, ऐसे नहीं कॉपी मत करो उसको। कॉपी करने का क्या फायदा हुआ, कॉपी कर लिया तो सीखा ही क्या है ना, स्ट्रगल करके सीखोगे आप लोग। तो आप लोग जाओ अभी अपने लेजर में एक एक नॉमिनल अकाउंट को देखो और उन सबको यहाँ पे ट्रांसफर करो। और इसी तरह से जो क्रेडिट बैलेंसेस है उनको भी ट्रांसफर करो। कैसे, जैसे for example discount received account है, उसमें क्रेडिट बैलेंस है, तो आप क्या करोगे, डिस्काउंट रिसीव को करोगे डेबिट और पीएनएल को करोगे क्रेडिट। समझे बात को? तो this is the process that you need to follow now, okay. तो ये सारे जर्नल एंट्री पास करो, फिर लेजर में लिखो, और लेजर में लिखने के बाद एक एक करके आपके सारे के सारे नॉमिनल अकाउंट्स क्लोज होंगे, ठीक है। तो ये प्रोसेस अब मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूं, जल्दी से जल्दी आप लोग इस प्रोसेस को कंप्लीट करो। इसमें वक्त लगता है, मैं जानता हूं, एक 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 अकाउंट को क्लोज करने में टाइम लगता है, ठीक है। तो दोस्तों एक बार समझ लेना, जिनके भी घर पे कोई भी अगर Accounts डिपार्टमेंट में काम करते होंगे, मम्मी पापा भाई बहन चाचा चाची एनीवन कोई भी, ठीक है, तो उनका ये एक चीज समझ लेना कि आखिरी दिन साल के एक दिन में उनको कितना ज्यादा काम रहता होगा। आप एक बार सिर्फ सोच के देख लो, आप लोगों ने कुछ Accounts देखे, literally speaking this is hardly point one percent, point one percent of the real world example. Real world में इससे बहुत ज्यादा होता है, बहुत ज्यादा, ठीक है। तो एक बार सिर्फ सोच के देख लो कि वो लोगों को वो आखिरी दिन में कितने सारे Accounts क्लोज करने होते होंगे, तो कितना मेहनत लगता होगा, है ना। तो समझ लो बेटा, ये काम बहुत टीडियस है, उनके लिए मन में एक थोड़ा रेस्पेक्ट लाना अगर कोई भी घर में Accounts डिपार्टमेंट में काम कर रहे होंगे तो, ठीक है। चलो एनीवेज, तो ये काम अभी जल्दी से जल्दी सब लोग कंप्लीट कर लो, ठीक है, कर दोगे अभी अभी, ठीक है। तो सारे के सारे Accounts कंप्लीट कर लो, कोई भी gross profit net profit calculate नहीं करना अभी, वो साथ में करेंगे हम लोग, ठीक है। आप लोगों को सिर्फ ये पोस्टिंग करना है, दैट्स इट, नथिंग एल्स। ये जर्नल एंट्री लिखना है, पोस्टिंग करना है, बस, ठीक है। अब एक एक अकाउंट में लिखना है, इसलिए थोड़ा सा वक्त लगेगा और यही वक्त मैं आप लोगों को दे रहा हूं। ये वक्त को अभी जल्दी से जल्दी सब लोग कंप्लीट कर लो। मैक्स टू मैक्स मेरे ख्याल से 20 मिनट के अंदर में खत्म हो जाना चाहिए, 15 से 20 मिनट, ठीक है। So go for it, complete करो। मैं फिलहाल यहीं पे इसे रोक रहा हूं and all of you please quickly complete it now, ठीक है। चलो तो कल देखेंगे हम लोग ग्रॉस प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट और बाकी के पर्सनल रियल Accounts. कल हमारा ये क्वेश्चन पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चलो go for it now, all the best to all of you. चलो continue, okay and good bye, कल मिलते हैं।